हाई कोट के निर्देश अनुसार गौली और जिले में यातयात व्यवस्ताओं को लेकर पोलिस प्रसाशन काफी सकते हैं आपको बता दे कि लगाता 30 से दिन भी शेहर के चौराओं पर चैकिंग जारी रही जिसमें दो पईया और चार पईया वाहनों की बड़ी संख्या में चालान काटे गए और इस दोरान कुछ वाहनों को जब्त भी किया गया उच नियाले के आदेश अनुसार मध्यप्रदेश की यातयात पोलिस ने ट्राफिक व्यवस्ता सुधाने के लिए पचास दिन का भ्यान चला रखा है जिसके तहट दो पईया वाहनों पर हेलमेट ना लगाने वाले और यातयात नियमों का पालन ना करने वाले लोगों पर कारवाई की जा रही है इस इक्रम में लोगों को यातयात नियमों का सही तरीके से पालन कराने के लिए जन जाग रुपता मिशन चलाया जा रहा है